Welcome to shubham tech. दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों के मेरे वीडियोस पर कमेंट आ रहे थे अलग-अलग चीज से रिलेटेड, जैसे कि मेरे, मैं ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहता हूं, मेरे ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया है तो मैं फॉर्म कैसे भरूं, अपने Marks kaise Fill करूं, मैं मास्टर डिग्री में एडमिशन लेना चाहता हूं, मेरे ग्रेजुएशन के पेपर नहीं हुए तो आ, कैसे अपने Marks Fill करूं। तो बहुत सारी क्वेरीज थी, एक एक करके सबका जवाब मैं आपको देता हूं। तो सबसे पहले इसी क्वेरी को मैं लेता हूं जो आप पूछ रहे थे, आप में से ज्यादा से आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने जो पूछी है कि मेरे ट्वेल्थ के Marks नहीं आए और मैं ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहता हूं तो वो, वो Marks मैं कैसे फिल करूं। दोस्तों मैंने दोस्तों आपके जो ट्वेल्थ के Marks हैं वो आप अगर आपका रिजल्ट आ चुका है तो आप अपने Marks Fill कर सकते हैं, अगर रिजल्ट नहीं आया है तो अपने Marks Fill अभी मत करिए, आगे पूरा फॉर्म भर दीजिए जितने भी स्टेप्स उसके बाकी हैं, और, और, और अपनी फी पेमेंट है वो कर दीजिए। जो DEI की website है वो चालू रहेगी और जब आपका रिजल्ट आ जाएगा तो आप अपने Marks Fill कर सकते हैं। इससे रिलेटेड DEI ने अपनी वेबसाइट पर भी लिखा है, चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो अभी वेबसाइट ओपन है, तो जैसे वेबसाइट पर आप आएंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, तीसरे चरण में आपको अपने शैक्षिक विवरण डालने हैं। यदि आपकी किसी परीक्षा का परिणाम नहीं आया है तो आप उसकी जानकारी पूरी तरह से छोड़कर बाकी जानकारी भर सकते हैं। परिणाम आने आ जाने पर आवेदन की अंतिम तिथि से पहले कभी भी वह जानकारी भर सकते हैं। तो एडमिशन फॉर्म की लास्ट डेट निकलने से पहले आप कभी भी वो, आ, अपने जो Marks है वो फिल कर सकते हैं। अभी जो लास्ट डेट है वो 30 जून है, पर 30 जून तक भी बहुत सारे स्टूडेंट का रिजल्ट नहीं आएगा, तो आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। वेबसाइट चालू रहती है, पिछली बार भी चालू रही थी काउंसलिंग से पहले तक, तो काउंसलिंग भी बाद में होगी आपकी, जब तक आपका रिजल्ट सबका आ जाएगा तो आप अपने Marks फिर से DEI की website पर लॉगिन करके जो आपको आईडी और पासवर्ड मिले, यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के वो अपने Marks हैं वो अपडेट कर सकते हैं। और अब मैं बताता हूँ सेकंड क्वेरी जो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि मैं अपना जो पेमेंट कर दिया है मैंने वो उसका पेमेंट बट शो नहीं हो रहा है। दोस्तों जब भी आप DEI के फॉर्म का पेमेंट करते हैं तो उसमें उस पेमेंट का वेरिफिकेशन होने पर टोटल 3 डेज लगते हैं वेरिफिकेशन होने में। तो चलिए जल्दी से मैं दिखा देता हूं जहां पर एकेटीयू ने, जहां पर DEI ने लिखा है कि 3 डेज लगते हैं पेमेंट होने पर। तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है भुगतान के सत्यापित होने में 3 कार्य दिवस लगते हैं। तो 3 वर्किंग डेज में बोल रहा हूं, अगर आपने सैटरडे को फॉर्म भरा है तो संडे को छुट्टी होती है तो वो काउंट नहीं होगा। तो 3 वर्किंग डेज में आपका जो पेमेंट है उसका वेरिफिकेशन हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेरी वो थी जो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर मैं एक से ज्यादा कोर्स में अप्लाई करना चाहता हूँ, जैसे मैं बीकॉम में भी अप्लाई करना चाहता हूँ और मैं और जो कोर्सेज हैं उनमें भी अप्लाई करना चाहता हूं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप एक फॉर्म जो आपने एक लॉगिन आईडी से, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है टोटल फाइव कोर्सेज के फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है देखिए दूसरे चरण में आपको उन प्रोग्राम तथा कोर्सों को चुनना है जिसमें आप प्रवेश लेना चाहते हैं। एक एप्लीकेशन नंबर के साथ आप अधिकतम पाँच कोर्सेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपने जो रजिस्ट्रेशन आपने किया है, अपना यूजर, अपना आपको जो एप्लीकेशन आईडी मिला है, उससे आप टोटल फाइव फाइव कोर्सेज में अप्लाई करना चाहते हैं। ओके, अगर आप इससे भी ज्यादा एप्लीकेशन में अप्लाई करना चाहते हैं तो then आपको एक अपना नया फिर से एक एप्लीकेशन आईडी बनाना होगा, जैसे कि आपने पहले बनाया था। मैंने पूरे इसके ऊपर वीडियो बनाई है कि कैसे फॉर्म भरा जाता है, अगर आपने अब तक नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। वैसे आप में से बहुत सारे लोगों ने देखी है, जब भी आपके बहुत सारे कमेंट्स आए हैं और मैंने आपके कमेंट्स पर भी जवाब दिया, बट मैंने सोचा कि अब मैं वीडियो बना के आपको बता देता हूँ, काफी ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे। और तीसरा जो क्वेश्चन आप में से बहुत सारे लोग स्टूडेंट पूछ रहे हैं वो है कि सर मैं अब किसी भी कोर्सेज में कितनी सीट्स हैं, कितनी एज लिमिट है, क्या कोर्स है, वो कैसे जानूं। दोस्तों इन दोनों के ऊपर मैंने अलग-अलग वीडियो बनाई है, उनकी वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगी। और, और जो prospectus कैसे डाउनलोड करें जिसमें कि किसी भी प्रोग्राम की सारी जानकारी है, उसकी भी लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट और बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर जब हम फॉर्म फिल कर रहे हैं तो कुछ सब्जेक्ट्स के आगे Regular लिख के आ रहा है और कुछ सब्जेक्ट्स के आगे Regular और Online लिख के आ रहा है, तो हम क्या सेलेक्ट करें दोस्तों? आ, कोई भी यूनिवर्सिटी जो दोस्तों DEI university दो तरीके के कोर्स ऑफर करती है। एक होती है Regular courses, यानी आपको अपनी यूनिवर्सिटी आना होगा और डेली क्लास लेनी होगी। दूसरा होता है Online, यानी डिस्टेंस कोर्स बोलते हैं ना कि घर से पढ़ाई हो रही है, डिस्टेंस कोर्स बोलते हैं, वो होता है Online वाला। तो आप Regular कोर्स करना चाहते हैं तो आप Regular चूज करिए। अगर आप डिस्टेंस एजुकेशन में एडमिशन लेना चाहते हैं, मतलब घर बैठ के पढ़ाई करना चाहते हैं, केवल आपको पेपर देने जाना होगा, तो आपको Online वाला ऑप्शन चूज करना है। आप में से बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर कौन-कौन सी कोर्सेज हम Online डिस्टेंस से कर सकते हैं DEI से। इसके ऊपर मैंने एक पूरी डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, उसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो I hope मैंने आपके अब सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आप कमेंट्स के थ्रू मुझे पूछ रहे थे उन सबका जवाब दे दिया होगा। मैं आपके लिए DEI से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। दोस्तों मैंने देखा है कि आप में से केवल टू परसेंट लोग ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया। मेरी एक रिक्वेस्ट है, देखिए मेरी जो वीडियो है उस पर छह हज़ार से ज़्यादा व्यू है, जो मैंने एग्जाम वाली एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम फिल करने वाली आपके लिए जो बनाई है, बट आप में से टू परसेंट लोग ने केवल मेरा चैनल सब्सक्राइब किया। तो एक बार मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। हाँ, ओके। अगर आप मुझसे डायरेक्ट चैट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर follow कर सकते हैं और वहाँ पर मुझे कोई भी क्वेश्चन पर्सनली पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको इंस्टेंट मिलेगा। आप मेरा फेसबुक पेज भी जरूर follow करिएगा। मैं आपके लिए DEI से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को लाइक तो करिएगा ही, साथ के साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। Thank you.